प्रेस दी बेर लाइकन, निवर मिस अपडेट फ्रॉम स्टूरेंट कावरी तो अगर आप हमारे चैनल में न्यू हो तो आप जल से जल उसको सब्सक्राइब करो अपने दोस्तों तक भी शेयर करो ताकि आपको कॉलेज में एंडरोल होने से पहले एडमीशन लेने से पहले ही वो सब इंटरनल इंफॉमेशन मिले जो की डिरेक्ली ओफिशिल कॉलेज नहीं प्रोवाइड करता है वहांके स्टूडेंट्स भी इतने अच्छी तरीके से नहीं बता पाएंगे हम लोग में टायाप करके रखते हैं स्टूडेंट्स को हर कॉलेज के और यूनिवरसिटी के वो हमको रिव्यूज बताते और वो हम आप तक पहुचाते तो कंटिनुसली बने रहो और अपना एडमीशन से पहले तक अच्छे से पूरी इंफॉरमेशन ले पाओ तो कंटिनुसली बने रहना उसके लिए तो दोस्तों मुझे में बहुत कॉमेंट्स आ रहे थे बहुत लोग कॉल भी कर रहे थे जो की बहुत संदमर हमने नीचे दिया कि आप LNCT के बारे में वीडियो बनाईए तो LNCT जो भुपाल में उसके उपर वीडियो अपलोड हो चुका है तो अगर आपको उसकी इंफॉरमेशन चाहिए तो आप डिरेकली बेख सकते हो लेकिन अगर मैं अब आज जो वीडियो बनाऊंगी वो बनाऊंगी LNCT के बारे में उसकी पूरी इंफॉरमेशन आपको देने माली हो इसका जो फुल फॉरम है वो है लक्षमी नारायान कॉलेज ओफ टेक्नोलोजी जबलपूर में लोकेटेड है स्टेट में लोकेटेड है ये कॉलेज ये 2008 में फाउंड किया गया था इस्टैबलिश्मेंट इस अगरेडिटेशन भी दिया गया है और इंचल पॉर टेक्निकल एडुकेशन के थूड़ ये इस ती से इनको अगरेडिटेशन दिया गया है अगर मैं यहां के कैंपस इंट्रास्ट्रुक्चर की भी बात करो तो यहां का जो कैंपस है वो लगबग 33 अकर में स्प्रेट किय आपको आने जाने में वेहिकल नहीं मिल रहा है क्या तो वह भी यहां का पॉजिटेशन आप बोल सकते हो कि कैंप सिटी के ही अंदर ये लोकेटेड है और यहां मैंने बताया जैसे की 33 अकर में फैला हुए तो हर फैसिलिटी जो की बेसिक फैसिलिटी कॉलेज स्टूर्श हो गया यहसे ही स्पोर्च की फैसिलिटी हो गई बस की फैसिलिटी हो गई तो यह सब कैफ़ेटेरिय यह सब हर कोई जो करवाइड काता यह इस को बाहर जाके इसको जा कि कुछ समान लेना है उसको अन्दर ही सब कुछ मतलब इसली घाता है अगर मैं यहां के courses की भी बात कर तो UGPG level के courses यहां पे करवाया जाते हैं diploma courses यहां पे होते हैं MBA यहां पे करवाया जाता है B.E. और M.E. mainly technical field में यहां पे होता है जो B.E. होता है यहां पे mainly 4 specialization में होता है एक mechanical, civil, CS में और electronic and communication engineering में यहां की जो seats भी है intake करते हैं यह लोग 60 limited रहती है तो आप ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि 60 ही सिर्फ seats बरती हैं आगे पीछे वो हो ही जाता है as usual हर college में वो तो होता है तो यह भी हो जाता है यहां पे भी admission mainly आप यहां पे कैसे लो तो अभी counseling start हो चुकी है MPDTE की तो आप उसके basis में आप admission ले सकते हो आप counseling में अपने आपको register करो enroll करो आप पूरी information अपनी भरो choice filling करो और आपको easily फिर उसके आपके marks की basis में कि आपके जेई में कितने marks आएं cut off कितना जा रहा है उसके basis में फिर आपको यहां पे enrollment मिल जाएगा required specialization जो कि आप चाते हो तो उसके cut off के basis में मिल जाएगा अगर आप confused हो कि MPDTE में कैसे आप भरो क्या कैसे करो आप पूरे confusion है अगर आपके अंदर तो हम लोग ने उसके उपर भी video बनाया कि choice filling कैसे होती है क्या procedure follow किया जाता है तो उसकी भी link description में है तो आप easily देख सकते हो कि कैसे counselling होती है क्या क्या process की जाती है तो step by step उसमें आपको in depth में सब कुछ बताया गया तो आप वहां से देख सकते हो easily यहाँ पर अगर events की भी बात करो तो बहुत से social life events करवाया जाते हैं बहुत से जैसे कि Republic Day यह सब normal functions भी यहाँ पर होते रहते हैं इनका एक region भी एक fest है वो करवाया जाता है यहाँ पर regular basis में यहाँ पर fest वगेरा होते रहते हैं industrial visit वगेरा भी करवाया जाते हैं बच्चों को तो वो भी आप बोल सकते हो कि corporate culture से student को regular basis में industrial visit हो रही है डेल जैसी फिलिपकार जैसी companies आ चुकी है और ऐसा बोला गया है वहाँ पर कि 70% students place हो जाते हैं हर साल तो वहाँ पर भी बोल सकते हो कि हाँ placement यहाँ का अच्छा है कि 70% बच्चों को place किया जा रहा है अच्छी अच्छी companies में यहाँ की faculty भी यंग है energetic है तो वह भी difficulty नहीं आती है बच्चों के लिए अच्छे है वह faculty experienced है आप बोल सकते हो lab equipment हो गया यह सब भी बहुत अच्छा है infrastructure मेली अच्छा बनाया गया है यहाँ पे students बहुत cooperative है यहाँ के student oriented type का यहाँ पे involvement है अगर मैं कुछ constraint की भी बात करो तो extracurricular activities में इतना जादा active participation students का नहीं होता है इतना जादा exposure नहीं मिलता है उनको कही न कहीं तो यह यहाँ का negative point कही न कहीं आ जाता है hostel facilities भी बहुत limited है PG वगएर जादा बच्चे हायर करते हैं बाहर जादा मतलब रहना पसंद करते हैं क्योंकि बहुत limited seats ही रहती है hostel वगएर की भी infrastructure वगएर अच्छा है लेकिन इतना जादा impressive इतना जादा attractive type का आप नहीं बोल सकते है इतना satisfying नहीं है यहाँ पे अगर मैं overall rating की भी बात करो सबकोच academic हो गया placement हो गया, social life हो गया, accommodation हो गया infrastructure हो गया तो out of 5 की scale की rating में मैं इस college को बोलना चाहूंगी की 3.9 की rating आ सकती है इस college की तो I think मैंने पूरा cover कर लिया है और आपको वर्थफुल लगी हो की information अगर और भी कोई queries हो, doubt हो तो comment कर देना आप और अगर आप इस particular institute के बच्चे हो तो हमने watch some number भी दिया है वहाँ पर form भी है तो आपकी वो information hidden रहेगी आप वहाँ पर reviews डाल सकते हो ताकि बाकी अगले videos में मैं आके वो बच्चों को वो information भी provide करूँ जो की उनके लिए important है जानना बहुत relevant है उनके लिए वो सब जानरे admission लेने से पहले तो आप reviews डाल लेना बाकी बच्चों की help करने के लिए और मेरा video पसंद आए हो तो like जरूर करने जा and stay tuned with us guys